नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Aniket Jadhav, आपके लिए आपका the brain trainer. तो I hope आप मेरे वीडियोज डेली बेसिस पे देख रहे हो फॉर your strong vocabulary. उसके साथ ही आपने मेरा चैनल भी सब्सक्राइब किया होगा सो that आपको मेरे नए नए वीडियोस रोज़ मिल पाए। वो तभी होगा जब आप चैनल सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करोगे। तो आज आज के इस वीडियो में हम लोग पांच नए वर्ड सीखेंगे और पांच नए वर्ड्स का मतलब भी देखेंगे, सिर्फ वहाँ नहीं रुकेंगे, उसके बाद उसका एप्लीकेशन भी देखेंगे। एप्लीकेशन मतलब क्या कि कि वोकेबलरी बढ़ाना, मतलब सिर्फ वर्ड और मीनिंग इतना ही नहीं होता। वोकेबलरी तब बढ़ती है जब आप उस वर्ड को जो आपने सीखा है उस वर्ड को जब भी आप किसी सेंटेंस में यूज़ कर सकते हो वेरी फ्लुएंटली। सो ये तभी होगा जब भी आप ये वीडियो मेरा देखोगे और सिर्फ उस पर ही उस पर ही निर्भर नहीं रहोगे, उसके साथ ही आप जाके उस सेंटेंस उस वर्ड पे बेस्ड आप पाँच या छः सेंटेंसेस खुद बनाओगे एंड उसको रोज प्रैक्टिस करोगे। सो, तभी मैं बोल सकता हूँ कि आपका वोकेबलरी स्ट्रांग हो जाएगा, आपको एग्जाम में हेल्प करेगा। अगर आप किसी एग्जाम के एस्पायरेंट हो, अगर सिर्फ वोकेबलरी बढ़ाने के लिए या फिर अच्छा इंग्लिश बोलने के लिए अगर ये वीडियो देख देख रहे हो तो भी आपका फ़ायदा इसी में है कि आप सिर्फ इस पर निर्भर ना रहे, अपने खुद से कुछ सेंटेंसेस भी बनाएं और सिर्फ वीडियो देख के आ, आ, आज का वीडियो आ, आज आज देखा फिर बाद में कल का वीडियो कल, ऐसा नहीं ऐसा नहीं करोगे तो बेहतर है। आ, मेरे जो प्रीवियस वीडियोज़ है उसे टू एक्स स्पीड पे लगा के आप रिवाइज भी कर सकते हो। अगर आपको एक्चुअल में अगर आपको आपकी इंग्लिश सुधारने में इंटरेस्ट है तो ही आप इतना सब करोगे, वरना आप मेरा वीडियो रोज रोज देखोगे, आ, मैं जो पांच वर्ड्स सिखाता हूँ उसे पढ़ोगे और कल से सब ब्लैंक, जो जो पीछे है वो सब ब्लैंक और जो नया है वो शायद ग्रास्प ग्रास्प कर भी लो, लेकिन आने वाले कल में वो भी शायद ब्लैंक हो जाए। ठीक है, सो आज हम लोग पांच वर्ड सीखने वाले हैं, abreast, abridge, abrogate, abrupt and abscond. तो चलो एक एक वर्ड उसका मीनिंग और सेंटेंस देख लेते हैं। सो, <clears throat> देख लेते हैं पहला वर्ड abreast. Abreast का मतलब है कि किसी चीज, कोई चीज क्रमबद्ध होना, मतलब आ, ऐसा बोल सकते हैं कि एक लाइन में होना या फिर क्रम से रखा होना, मतलब आ, जिसे हम लोग जिसे हम लोग ये कहते हैं ना कि कि कोई चीज़ एक के पीछे एक है या लाइन में है तो वो क्रमबद्ध है। ठीक है, सो एग्जाम्पल देख लेते हैं। ऑन रिपब्लिक डे मतलब 26 जैन, ऑन ऑन रिपब्लिक डे जो जो राजपथ पे जो परेड होता है ना उसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ। राजपथ का जो परेड होता है वो आपने दे, दे, देखा होगा कि वो एवरेस्ट का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। वो जो परेड होता है वो क्रमबद्ध हो, होता है। सब हमारे पैरामिलिट्री, मिलिट्री या फिर जो हमारे पुलिस फोर्सेस है वो सब उन सब के जो परेड होते हैं वो वो बहुत डिसिप्लिन और बहुत abreast मतलब क्रमबद्ध होते हैं। तो हम लोग वही देखने वाले हैं कि on Republic Day soldiers marched abreast and it is a best scenario. Republic Day को, गणतंत्र दिन को दिल्ली में जो हमारे सोल्जर्स है, जो हमारे सैनिक है, उन्होंने मार्च मार्च किया, दे मार्च abreast, उन्होंने क्रमबद्ध मार्च किया। And it is it it is a best scenario, वो और वो सबसे सबसे बेस्ट सिनारियो, सिनारियो मतलब कोई आ, कोई अच्छा प्रसंग जो आपको हमेशा याद, जो आपको हमेशा याद रहे, ऐसा कोई प्रसंग, उसे हम कहते हैं सिनारियो। या फिर आ, हम हम ये वर्ड यूज़ करते हैं ना सीन, उससे ही ये डिराइव हो, हो गया है कि सिनारियो। सिनारियो मतलब कोई अच्छा प्रसंग जो जो आपके आँखों को अच्छा लगता हो, ठीक है। सो ऑन रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिन पे सोल्जर्स मार्च abreast, सैनिकों ने क्रमबद्ध मार्च किया और वो और वो जो जो सिनारियो था वो सबसे बेस्ट था, ठीक है। सेकंड वर्ड पे आते हैं। सेकंड वर्ड है आज का Abridge. Abridge का मतलब है घटाना या संक्षिप्त करना, ठीक है। ऐसे पहले भी हम लोग ने इसके सिनोनिम्स देखे हैं, आप अगर रिवाइज करोगे तो आपको पता चलेगा, अदरवाइज आप भूल जाओगे कि कौन सा वर्ड, कौन से हिंदी वर्ड का, हिंदी घटाना इस शब्द का इंग्लिश वर्ड क्या था, ये आप शायद शायद भूल गए होगे अगर रिवाइज नहीं किया हो। रिवाइज किया हो तो आप, आपको याद याद आएगा। आप, आप अगर थोड़ा भी अगर आप स्ट्रेस दोगे तो आपको क्लिक हो जाएगा कि हाँ इसका मतलब भी घटाना या संक्षिप्त करना था। तो वो तो वो आपका काम है। मैं हर एक वीडियो में ये रिवाइज नहीं कर सकता क्योंकि फिर वीडियो शायद आधे घंटे का हो जाएगा, ठीक है। सो दूसरा वर्ड है Abridge. Abridge का मतलब है घटाना या संक्षिप्त करना। तो सेंटेंस देख लेते हैं। Due to work from home, अभी देखो अभी कोविड का पीरियड चालू है, पेंडेमिक है, हाँ, तो वो फिर सबको वर्क फ्रॉम होम दिया गया है। जो बड़े बड़े कंपनीज है उन्होंने भी वर्क फ्रॉम होम दे दिए अपने वर्कर्स को। तो उसके वजह से क्या हो रहा है कि वर्कर्स को आने जाने की जो तकलीफ थी, मतलब ट्रैवलिंग टाइम था, वो क्या हो गया, वो Abridge हो गया। मतलब क्या हो गया, वो घट गया, वो संक्षिप्त हो गया। कभी कभार क्या हो रहा है कि जो वर्कर्स है वो हफ्ते में एक ही बार शायद अपने ऑफिस को विजिट कर रहे हैं, या कोई कोई वर्कर्स है जो सिर्फ अपना काम सबमिट कर रहे हैं थ्रू ऑनलाइन मोड, ठीक है। सो वो लोग एक्चुअली अपने ऑफिस में जा भी नहीं रहे, सो उनका टाइम क्या हो गया, Abridge हो गया, घट गया, संक्षिप्त हो गया। तो due to work from home employees are able to abridge travelling time. Work from home की वजह से जो एम्प्लॉयज़ है उनका टाइम वो वो अभी now they are able to abridge, वो अभी अपना ट्रैवलिंग टाइम मतलब ट्रैवल करने का जो समय है वो भी Abridge कर सकते हैं या फिर घटा सकते हैं, संक्षिप्त कर सकते हैं। देखो ये जो ये जो ट्रैवलिंग टाइम ये जो ट्रैवलिंग टाइम की जो मारामारी है ना, ये सिर्फ ये सिर्फ जो मेगा सिटीज़ के लोग हैं वो समझ पाएंगे कि ट्रैवलिंग टाइम कितना मैटर करता है, क्योंकि मैं रहता हूँ मुंबई में। मुंबई में ट्रैवलिंग टाइम टाइम बहुत मैटर करता है। मतलब अगर, अगर आप एक मिनट भी अगर आप ट्रेन के लिए लेट हो जाओ तो आप अपने काम पे पहुंचने के लिए शायद आधा घंटा लेट हो सकते हो। सो ट्रैवलिंग टाइम बहुत मैटर करता है इन इन मेगा सिटीज़, ठीक है। सो ट्रैवलिंग टाइम का, ट्रैवलिंग टाइम का आप जो सिनारियो है वो शायद आप अपने, अपने से रिलेट ना कर पाओ अगर आप किसी गांव में हो तो। लेकिन किसी एग्जाम्पल के तौर पे आप ये सेंटेंस पढ़ सकते हो कि due to work from home employees are able to abridge abridge travelling time. Travelling time travelling time कम हो गया है या घट गया है या संक्षिप्त हो गया है, किस वजह से? वर्क फ्रॉम होम की वजह से। सो, अभी तीसरा है Abrogate. Abrogate का मतलब है रद्द कर देना, ठीक है। Abrogate का मतलब क्या है? रद्द कर देना। सो सेंटेंस है कि I am planning to abrogate my visit of Chennai due to lockdown. मेरा चेन्नई विजिट करने का प्लान था, किसी किसी भी वजह से हो, हो सकता है, शायद काम की वजह से, शायद आ, किसी ऑफिशियल रीज़न से, तो मेरा चेन्नई जाने का प्लान था, मतलब एक्चुअल में नहीं था, एग्जाम्पल है खाली। सो, मेरा चेन्नई जाने का प्लान था, तो नाउ आई एम प्लानिंग, अभी मैं प्लान कर रहा हूँ कि Abrogate my visit, मेरी विजिट या फिर मेरा चेन्नई जाने का प्लान मैं रद्द करने का, Abrogate करने का प्लान कर रहा हूँ। क्यों? ड्यू टू लॉकडाउन, क्योंकि अभी लॉकडाउन है इस वजह से। तो I am planning to abrogate my visit of Chennai due to lockdown. मैं मेरे चेन्नई को विजिट करने का प्लान Abrogate कर रहा हूँ, रद्द कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि लॉकडाउन की वजह से, ठीक है। अभी आते हैं हम हमारे थर्ड वर्ड पे। थर्ड वर्ड है Abrupt. Abrupt का ये मतलब है कि आकस्मिक या एकाएक, जिसे हम लोग सडन भी कहते हैं। जब भी सडन का टाइम आएगा तभी हम लोग सडन वर्ड भी देख लेंगे। Now will see abrupt. Abrupt मतलब आकस्मिक या एकाएक कोई चीज हो जाना। तो change in the climate is not abrupt, it's a result of human beings disrespectful behaviour towards nature. देखो क्लाइमेट और वेदर में ये फ़र्क है कि वेदर बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए हो, होता है। मतलब अगर आप सिर्फ आज की बात कर रहे हो या फिर आ, कोई एक ऐसा टाइम स्पैन है, आ, सिर्फ आप शॉर्ट शॉर्ट पीरियड की बात कर रहे हो तो हम लोग उसे वेदर के नाम से रिफर करते हैं। और बहुत सालों का अगर आ, आप आ, कुछ एनालिसिस कर रहे हो बहुत सालों के वेदर का या वेदर में जो चेंज आ रहा है उसे आप अगर एनालाइज कर रहे हो तो तभी हम उसे क्लाइमेट कहते हैं, ठीक है। तो क्लाइमेट जो है वो एब्रप्टली चेंज नहीं होता, क्लाइमेट सडन सॉरी क्लाइमेट आकस्मिक या एकाएक चेंज नहीं होता। क्लाइमेट चेंज होने में बहुत साल लगते हैं। क्यों? क्योंकि वो टर्म ही वैसा है कि बहुत सालों का विश्लेषण या बहुत सालों का एनालिसिस वेदर का, that is that is known as climate. ठीक है, सो क्लाइमेट कभी भी abrupt चेंज नहीं होगा। Climate change in the climate is not abrupt. Climate में जो बदलाव हुआ है वो आकस्मिक या एकाएक नहीं है, that is not abrupt, it's a result of human beings disrespectful behaviour towards nature. इंसान ने जो अपने नेचर या निसर्ग के प्रति जो डिसरिस्पेक्टफुल बिहेवियर दिखाया है कि नेचर के रिस्पेक्ट ना करना, नेचर के अगेंस्ट जाके कुछ कुछ काम करना, इस सब का रिजल्ट है क्लाइमेट चेंज। ठीक है, मतलब बड़ी बड़ी कंपनीज, वो कंपनीज जो अपना प्रदूषण है उसका ध्यान नहीं रखती, तो ये सब ये सब बिहेवियर है, इस सबसे नेचर का डिसरिस्पेक्ट हो, होता है। This is this behaviour is disrespectful towards nature, तो इस वजह से क्लाइमेट चेंज हो गया है। सो क्लाइमेट चेंज ये abrupt, क्लाइमेट चेंज abrupt ऐसा बोल सकते हैं कि इंसिडेंट नहीं है। क्लाइमेट चेंज कोई abrupt या आकस्मिक एकाएक हो, होने वाली घटना नहीं है। क्लाइमेट चेंज कभी होता है, बहुत सालों के बाद होता है। ठीक है, तो इसीलिए हम उसे क्लाइमेट इस नाम से रिफर करते हैं, वेदर नहीं बोलते। ठीक है, अभी पांचवा और आज का लास्ट वर्ड है abscond. Abscond का मतलब है फरार होना। ठीक है, तो फरार होना, जब भी हम ये फरार होना ये सुनते हैं, हमारे दिमाग में एक ऐसी एक ऐसी लाइट लाइट जलती है और उसमें हमें एक चेहरा दिखता है। मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन आपको पता पता चल गया होगा। सो abscond, abscond का मतलब है फरार हो जाना। ठीक है, अभी एक सेंटेंस देख लेते हैं। He made a plan with his jail inmates. कोई जेल के अंदर uh, कोई कैदी था, जेल इनमेट्स मतलब क्या, जेल के साथीदार। ठीक है, जो जेल में उसके साथ रहते हैं वो उसके जेल के साथीदार। So he made he made a plan with his jail inmates to abscond in the night. अभी भाग भाग कभी सकते हैं नाइट में, हालांकि ये ज़रूरी नहीं है, बहुत सारे बहुत सारे भगोड़े दिन में भी भाग भाग गए, लेकिन जेल में अगर आप हो तो तो आप आपको शायद रात में भागना पड़ता होगा। I don't have I don't have experience in in that thing. तो जब भी जेल में हो तो शायद रात को ही भागने का प्लान वो लोग बनाते होंगे। So he made a plan, उसने एक प्लान बनाया विथ his jail inmates, अपने जेल के साथीदारों के साथ, to abscond in the night, रात में फरार होने का प्लान। ठीक है, so he made a plan with his jail inmates to abscond in the night. उसने अपने साथीदारों के साथ, जेल के साथीदारों के साथ रात में फरार होने का, रात में abscond होने का प्लान बनाया। ठीक है, तो ये थे आज के पांच वर्ड्स। आपने कुछ नया सीखा सीखा है ऐसा अगर आपको लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको मेरी कुछ बातें पसंद नहीं आती है तो आप डिसलाइक कर सकते हो। मैं कभी भी लाइक्स के लिए फोर्स नहीं करता कि कि लाइक्स करो लाइक्स करो, मैं तो अपनी क्वालिटी बढ़ा दूंगा। नहीं, अगर आपको नहीं पसंद आ रहा है तो आप बिंदास डिसलाइक करो, ताकि मुझे मुझे समझ में आ जाए कि मुझसे कुछ गलती हो रही है। मुझे मेरी गलती दिखाने वाले आप ही लोग हो। अगर आप मुझे मेरी गलती नहीं दिखाओगे तो मैं शायद सुधर नहीं पाऊँगा, ठीक है। तो आप कमेंट बॉक्स में आप अपने रिव्यूज़ लिख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने कुछ लिंक्स दी हुई है जिस पे क्लिक करके आप मुझसे पर्सनल कांटेक्ट भी कर सकते हो, Telegram पे या Instagram पे। एंड उसके साथ ही आप आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट प्रोड्यूस करने में मुझे मोटिवेशन में मिलेगा। वो वो आपका ही काम है मुझे मोटिवेट करना, और बाहर से बाहर से आके मुझे कोई मोटिवेट नहीं करेगा, मेरे सब्सक्राइबर्स ही मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। सो प्लीज़ अगर आपको लग रहा है कि मेरा कंटेंट आपके लिए यूज़फुल है तो तो उसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। This is Aniket Jadhav logging off.